आकाशवाणी भोपाल से प्रस्तुत हैं प्रादेशिक समाचार। नमस्कार, समाचारों के साथ मैं नवनीत चौबे। सबसे पहले इस बुलेटिन के मुख्य समाचार। प्रदेश में 18 से 30 अप्रैल तक विकास खंड स्तर पर स्वास्थ्य मेले आयोजित किए जाएँगे। आज से ही होगी टेली परामर्श की शुरुआत। रेल मंत्री अश्विनी वैष्णव आज झांसी खजुराहो रेल मार्ग का अवलोकन करेंगे। खजुराहो में रेल सुविधा बढ़ाने पर दिया ज़ोर। हनुमान जन्मोत्सव पर प्रदेश में अनेक कार्यक्रमों का आयोजन और प्रदेश में खरगोन, दमोह और खंडवा में तापमान तिरतालीस डिग्री सेल्सियस तक पहुँचा। अब समाचार विस्तार से। स्वास्थ्य मंत्री प्रभुराम चौधरी ने बताया है कि आज़ादी के अमृत महोत्सव में प्रदेश के सभी विकास खंड पर 18 से 30 अप्रैल तक स्वास्थ्य मेलों का आयोजन किया जाएगा। स्वास्थ्य मेलों में आम नागरिकों को बुनियादी स्वास्थ्य सुविधाएँ, पात्र लोगों को आयुष्मान कार्ड, डिजिटल मिशन में विशिष्ट स्वास्थ्य पहचान पत्र उपलब्ध करवाते हुए विभिन्न स्वास्थ्य कार्यक्रमों और स्वास्थ्य के प्रति आमजन में जागरूकता लाने का कार्य भी किया जाएगा। स्वास्थ्य मेले में बीमारी की प्रारंभिक स्तर पर पहचान हेतु स्क्रीनिंग एवं निदान के संबंध में बुनियादी जाँच, दवाइयों की उपलब्धता, विषय विशेषज्ञों के साथ टेली कंसल्टेशन से उचित उपचार की निशुल्क व्यवस्था भी रहेगी। टेली कंसल्टेशन सभी हेल्थ एंड वेलनेस सेंटर पर ई संजीवनी के माध्यम से आज से किया जाना है। आवश्यकता अनुसार गंभीर रोगियों को रेफर करने के लिए एंबुलेंस की व्यवस्था भी रहेगी। गर्भवती महिलाओं के लिए विशेष काउंटर भी बनेगा। रेल मंत्री अश्विनी वैष्णव ने कहा है कि प्रसिद्ध पर्यटन स्थल खजुराहो को वंदे भारत ट्रेन से जोड़ा जाएगा और दूसरी ट्रेनों की सुविधाएँ भी बढ़ाई जाएँगी। खजुराहो के दौरे पर आए श्री वैष्णव ने कहा कि प्रधानमंत्री NARENDRAMODI का प्रयास है कि देश की कला, संस्कृति व धरोहर का संरक्षण हो और पर्यटन स्थलों का विकास हो। वे आज झांसी खजुराहो नेशनल रेल मार्ग का अवलोकन करेंगे। इसके साथ ही वे महाराजा छत्रसाल कन्वेंशन सेंटर खजुराहो में जिला अधिकारियों, ज़िले के सांसद एवं विधायकों से विकास कार्यों पर चर्चा के साथ ही अन्य कार्यक्रमों में भी शामिल होंगे। केंद्रीय ग्रामीण विकास एवं पंचायत राज मंत्री गिरिराज सिंह ने कल खंडवा ज़िले के प्रवास के दौरान विभिन्न विभागीय योजनाओं का जायजा लेने के साथ ही ग्रामीणों से चर्चा की। उन्होंने टिश्यू कल्चर की खेती को बढ़ावा देने के लिए किसानों से चर्चा की और कम खेती वाले किसानों से मुर्गी पालन, पशुपालन भी करने का सुझाव दिया, जिससे आय के स्रोत बढ़ेंगे। उन्होंने उद्यानिकी खेती पर ज़ोर देते हुए कहा कि फलदार पौधे लगाकर अधिक से अधिक लाभ कमाया जा सकता है। केंद्रीय मंत्री श्री सिंह ने किसानों से टिश्यू कल्चर की खेती को स्व सहायता समूह से जोड़ने को कहा। केंद्रीय मंत्री ने ग्राम भोगावा में जैविक खेती व प्राकृतिक खेती तथा किसानों द्वारा ली जा रही सीताफल, अमरूद, नींबू की खेती का भी निरीक्षण किया।
इससे पहले उन्होंने ओंकारेश्वर में ग्रामीण आजीविका मिशन की महिला स्व सहायता समूहों से चर्चा की। Ayushman Bharat health and wellness योजना की चौथी वर्षगांठ के अवसर पर टेलीफोन परामर्श सुविधा ई संजीवनी के एक लाख केंद्रों का आज उद्घाटन होगा। एक ट्वीट में स्वास्थ्य मंत्री डॉक्टर मनसुख मांडविया ने कहा कि अब आम नागरिक भी देश के बड़े चिकित्सकों से परामर्श ले सकेंगे। उन्होंने कहा कि सरकार आयुष्मान भारत के माध्यम से प्राथमिक स्वास्थ्य देखभाल नेटवर्क को मज़बूत कर रही है। देश में एक लाख सत्रह हज़ार से अधिक स्वास्थ्य केंद्र संचालित किए जा रहे हैं। अब समाचार में वक्त है एक ब्रेक का।
ये समाचार आप आकाशवाणी भोपाल से सुन रहे हैं। हमारे समाचारों को अब आप कभी भी और कहीं भी अपनी सुविधा के अनुसार सुन सकते हैं। ये समाचार बुलेटिन यूट्यूब, ट्विटर और फेसबुक पर AIR news Bhopal page पर सुने जा सकते हैं। इसके अलावा आप हमारी website news on A I R dot com पर या ए I R news app पर भी समाचार सुन सकते हैं।
ब्रेक के बाद समाचारों में एक बार फिर आपका स्वागत है। प्रदेश में आज हनुमान जन्मोत्सव श्रद्धा और आस्था के साथ मनाया जा रहा है। सुबह से ही श्रद्धालु हनुमान मंदिरों में पूजा अर्चना के लिए पहुँच रहे हैं। दिन में भी जगह जगह भंडारों और अन्य कार्यक्रमों की तैयारियाँ की गई है। राजधानी भोपाल में इस अवसर पर सुबह से ही विशेष पूजा अर्चना शुरू हो गई है। आगर मालवा में हनुमान मंदिरों को सजाया गया है और आज चल समारोह, हवन, पूजन आदि की तैयारी की गई है। खंडवा में सुबह से ही कार्यक्रमों की शुरुआत हो गई है। दोपहर में महाप्रसादी का आयोजन होगा। जबलपुर के ग्वारी घाट स्थित रामलला मंदिर के गर्भगृह से बाल रूप हनुमान का नगर भ्रमण कार्यक्रम चल रहा है। वहीं भंडारा, भजन, हनुमान चालीसा का पाठ और महाआरती का आयोजन होगा। शिवपुरी के मंशापूर्ण हनुमान मंदिर में मेले का आयोजन होगा। नर्मदापुरम के प्रसिद्ध खेड़ापति हनुमान मंदिर सहित अन्य मंदिरों में जन्मोत्सव मनाया जाएगा। गुना स्थित हनुमान टेकरी मंदिर पर दो वर्षों के बाद विशाल मेले का आयोजन किया जा रहा है। प्रधानमंत्री NARENDRAMODI आज हनुमान जी के चार धाम योजना के तहत वीडियो कॉन्फ्रेंस के माध्यम से गुजरात के मोरबी में भगवान हनुमान जी की 108 फीट ऊँची प्रतिमा का अनावरण करेंगे। वहीं मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान देवास ज़िले के ग्राम करोंद माफ़ी में आयोजित प्राण प्रतिष्ठा समारोह में शामिल होंगे। प्रदेश में इन दिनों तेज गर्मी पड़ रही है। हालाँकि मौसम विभाग के अनुसार अभी लू चलने की स्थिति नहीं है। मौसम केंद्र के मुताबिक अगले एक दो दिनों में तापमान में बदलाव की संभावना नहीं है। पिछले 24 घंटे के दौरान राज्य में सर्वाधिक तापमान 43 डिग्री सेल्सियस, खरगोन, दमोह और खंडवा में दर्ज किया गया।
भारत की पुरुष हॉकी टीम ने कल भुवनेश्वर के कलिंगा स्टेडियम में एफआईएच प्रो लीग के दो चरणों की टाई के दूसरे मैच में जर्मनी को तीन एक से हरा दिया। भारत ने जर्मनी के खिलाफ दोनों मैच जीत लिए हैं। इस जीत के साथ अमित रोहिदास की अगुवाई वाली भारतीय पुरुष टीम 12 मैचों में सत्ताईस अंकों के साथ तालिका में पहले स्थान पर है। जर्मनी 10 मैचों में 17 अंकों के साथ दूसरे स्थान पर है। इससे पहले गुरुवार को टाई के पहले मैच में उपकप्तान हरमनप्रीत सिंह के दो गोल और प्लेयर ऑफ़ the match बने अभिषेक के एक गोल की बदौलत भारत ने जर्मनी को तीन शून्य से हराया था। अब भारत का दो चरणों का टाई मैच बेल्जियम के साथ होगा। ये मैच बेल्जियम के एंटवर्प में जून महीने में खेले जाएँगे। कल गुड फ्राइडे पर ईसाई समाज ने प्रभु ईसा मसीह के बलिदान की स्मृति में क्रूज यात्रा निकाली। इसमें प्रतीकात्मक झांकियाँ भी शामिल थी। इस अवसर पर गिरजाघरों में बाइबल पाठ किया गया और प्रभु का संदेश पढ़कर सुनाया गया। प्रभु यीशु के पुनर्जीवित होने के उपलक्ष्य में कल रविवार को ईस्टर मनाया जाएगा। अब कुछ समाचार संक्षेप में। केंद्रीय सामाजिक न्याय और अधिकारिता मंत्री वीरेंद्र कुमार ने कल विदिशा में श्री हरि वृद्धाश्रम में पर्यटन योजना कक्ष का लोकार्पण करते हुए कहा है कि ये योजना देश में एक आदर्श की तरह पहचान बनाएगी। पश्चिम क्षेत्र विद्युत वितरण कंपनी को आधुनिक रेडियो फ्रिक्वेंसी स्मार्ट मीटर का प्रोजेक्ट संचालित करने के लिए देश का प्रतिष्ठित स्कॉच सिल्वर अवार्ड प्राप्त हुआ है। इंदौर का महू शत प्रतिशत स्मार्ट मीटर वाला प्रदेश का पहला शहर है। मंदसौर में कल मिड INDIA अंडरब्रिज का लोकार्पण किया जाएगा। इससे रेलवे लाइन की दूसरी ओर रहने वाली शहर की तीस हज़ार की आबादी को बड़ी राहत मिलेगी। अंत में मुख्य समाचार एक बार फिर। प्रदेश में 18 से 30 अप्रैल तक विकास खंड स्तर पर स्वास्थ्य मेले आयोजित किए जाएँगे। आज से ही टेली परामर्श की शुरुआत होगी। रेल मंत्री अश्विनी वैष्णव आज झांसी खजुराहो रेल मार्ग का अवलोकन करेंगे। खजुराहो में रेल सुविधा बढ़ाने पर दिया ज़ोर। हनुमान जन्मोत्सव पर प्रदेश में अनेक कार्यक्रमों का आयोजन और प्रदेश में खरगोन, दमोह और खंडवा में तापमान 43 डिग्री सेल्सियस तक पहुँचा। इस बुलेटिन में बस इतना ही। नमस्कार।